हेलो दोस्तों, नमस्कार। दोस्तों, मैं आपका दोस्त अनूप कुमार, desinuskheuttrakhand की तरफ से। दोस्तों, आज आपके सामने मैं एक और वीडियो लेकर आया हूँ, जिसमें हम बात करेंगे एक और विषय पे, प्लेटलेट्स के बारे में, जो एक बहुत महत्वपूर्ण विषय है। आप लोग बहुत से लोग जानते भी होंगे, बहुत से लोग नहीं भी जानते होंगे, क्योंकि कोरोना काल में, डेंगू के पीरियड में, टायफायड, मलेरिया आदि के सीज़न में, बुखारों में ये एक बहुत महत्वपूर्ण योगदान रखता है, क्योंकि प्लेटलेट कम होने के कारण हमारे शरीर में काफ़ी कमजोरियाँ आती हैं और हमें प्लेटलेट चढ़वाना पड़ता है, जो कि काफ़ी महंगा भी चढ़ता है। तो दोस्तों, प्लेटलेट्स होता क्या है, पहले तो हम ये जानते हैं। हमारे शरीर में ऐसी कोशिकाएं होती हैं जो खून को बहने से रोकती हैं। हमारे शरीर में किसी भी कारण से ब्लीडिंग हो रही हो, चोट लग गई हो, या किसी भी एक्सीडेंट की प्रॉब्लम आ गई हो, या किसी भी कारण से खून बह रहा हो, तो जो प्लेटलेट होती हैं उनका क्या कार्य होता है, वह प्लेटलेट जाके उस जहाँ जिस स्थान से खून बहता है उस स्थान पे जाके उसको रिपेयर करती हैं और खून बहने वाली कोशिकाओं को रोकती हैं, ताकि अधिक से अधिक ब्लीडिंग ना हो सके, ब्लड निकलने से रोकती हैं। कुछ लेडीज़ों के, माता बहनों के डिलीवरी के बाद में अत्यधिक रक्तस्राव होता है, तो वह उसको रोकने का, का भी कार्य करती हैं। अगर हमारे शरीर में प्लेटलेट की संख्या कम हो जाए तो भी हमारे शरीर के लिए नुकसानदायक है, और ज़रूरत से ज़्यादा हो जाए तो भी हमारे शरीर के लिए यह नुकसानदायक होती है। तो प्लेटलेट का कार्य क्या है दोस्तों? प्लेटलेट डैमेज टिश्यू को रिपेयर करती है, उनको ठीक करती है। प्लेटलेट ब्लड में मौजूद एलिमेंट्स होते हैं जो पानी की तरह द्रव होता है और कोशिकाओं से बने होते हैं। इनमें ऑक्सीजन को ले जाने वाले रेड ब्लड सेल्स होते हैं, जो कि खून के बहने के रोकने के का, को रोकने के लिए कारगर माने जाते हैं। तो इनका कार्य यही होता है। अगर देखा जाए दोस्तों, जिन लोगों को प्लेटलेट्स की कमी हो जाती है तो उसमें उनमें क्या-क्या लक्षण पाए जा सकते हैं, आप इसका अनुमान लगा सकते हैं। पहले तो दोस्तों ये है कि अत्यधिक रक्तस्राव होता है। रक्तस्राव किसी भी कारण से हो रहा हो तो प्लेटलेट कमी के कारण ही होता है। शरीर पर भूरे रंग के निशान होते हैं, लाल रंग के निशान पड़ जाते हैं या बैगुनी जामुनी रंग के निशान होते हैं, तो ये भी एक लक्षण देखा जा सकता है कि शरीर में प्लेटलेट की मात्रा कम हो रही है। लाल व जामुनी रेशे से होने, निशान से आने और नाक से खून निकलना, नक्सीर चलना, यह भी प्लेटलेट का एक कारण हो सकता है। और जैसे हम खांसते हैं, थूकते हैं तो बलगम आता है, तो बलगम के माध्यम से भी खून आता है, ब्लड निकलता है, तो ये भी एक इसकी पहचान है।
अगर किसी लेडीज़ को पीरियड हो रहा है, माहवारी हो रही है और उसमें अत्यधिक रक्तस्राव हो रहा है तो ये ब्लीडिंग भी होने का कारण हो सकता है और इसमें भी प्लेटलेट्स की कमी हो सकती है। और मलाशय से आदमी मल त्याग करने जाता है तो उसके मलाशय में खून आता है, ब्लड ब्लड निकलता है, तो ये भी एक पहचान है। पेशाब करता है, पेशाब करते समय अगर ब्लड निकल रहा है उसके पेशाब के साथ में, तो ये भी एक पहचान है कि इसमें प्लेटलेट्स की मात्रा इसके अंदर कम होती जा रही है। अगर देखा जाए दोस्तों तो स्वस्थ मनुष्य में प्रति माइक्रोलीटर रक्त खून में ए, एक लाख पचास हज़ार से साढ़े चार लाख तक प्लेटलेट होती हैं। कम होने के कारण शरीर में ये रक्तस्राव होते हैं और जो प्लेटलेट्स कम होती हैं, ये शरीर में किसी भी तरह का बुखार आ रहा हो, कमज़ोरी हो रही हो, तो हमारे प्लेटलेट्स कम हो जाती हैं। आप देखेंगे कि टायफायड हो रहा है किसी को या बुखार हो रहा है, डेंगू होता है, तो इनमें आप देखेंगे कि जब उनकी जांच करी जाती है तो रिपोर्ट में आता है कि इनके प्लेटलेट काउंट कम हो गए हैं, तो यही एक वजह मानी जाती है। तो फिर उनको प्लेटलेट चढ़ाई जाती हैं जो कि काफ़ी महंगी पड़ती हैं। तो अगर हम इस प्लेटलेट्स की हमें कमी हमारे शरीर में हो गई है तो हमें इसकी पूर्ति करने के लिए अगर आयुर्वेद दृष्टि से देखा जाए, अगर हम इसका उपचार करना चाहें तो बहुत ही शीघ्र ही इसकी प्लेटलेट्स की मात्रा को बढ़ाया जा सकता है। बहुत ही सरल नुस्खा है और बहुत प्रचलित भी है, हर कोई इसको जानता भी है। तो इस नुस्खे में आपको क्या लेना है दोस्तों, आपने पपीते के पत्ते लेने हैं। एक पत्ता आप पपीते का ले लीजिए, गिलोय लीजिए, एलोवेरा लीजिए, तुलसी लीजिए। आप इनको बराबर मात्रा में भी ले सकते हैं और इसका जूस निकाल के भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं या आप इनका काढ़ा बना लीजिए। काढ़ा बना कर के भी आप इस्तेमाल करते हैं, यानी कि इन सबको एक पपीते का पत्ता ले लीजिए और आप 10 ग्राम गिलोय लीजिए और एक तीन चार इंच का 10 ग्राम की मात्रा में एलोवेरा ले लीजिए और दो तीन पत्ते तुलसी के ले लीजिए और इसको पानी में खूब उबालिए, आठ गुने पानी में उबालिए। जब इसका एक चौथाई पानी बच जाए तो आप इसका सेवन कीजिए, तो आप देखेंगे कि आपके प्लेटलेट में काफ़ी बढ़ोतरी होनी शुरू हो जाएगी। धीरे धीरे आपके शरीर में काफ़ी ऊर्जा आप महसूस करना शुरू कर देंगे। तो आप ये छोटा सा नुस्खा है दोस्तों, लेकिन ये बहुत कारगर नुस्खा है, आजमाया हुआ नुस्खा है। तो आप इसका प्रयोग करके आप अपनी इम्यूनिटी को बढ़ा सकते हैं, रोगों से लड़ने की क्षमता को पैदा कर सकते हैं और जो प्लेटलेट्स कम हो गए उनकी संख्या में आप बढ़ोतरी कर सकते हैं। तो दोस्तों ये छोटा सा नुस्खा था, आपकी सेवा में प्रस्तुत किया है। जिन भाइयों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है कृपया चैनल को सब्सक्राइब करें व लाइक शेयर करें। मिलेंगे दोस्तों हम आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद।